शिफशक्ती बिचायत और डेकुरेशन महर्शी दयानन नगर से अपनी गाड़ी MS-31BW-4118 पर पीडित हुडकेश्व निवासी अशो कुम्भारे जा रहे थे इसी दोरान एक्टिवा पर सवाद चालक का यामह को मामिली कट लग्या इस पर आरोपी केलाश निगाले गलोच कर तलवार का डर दिखाते हुए तीन हसार की मांगी इस मामले पर आरोपी केलाश पर पांच पावली पॉलिस स्टेशन इधारा 387, 326, 344, 294, 506, 42, 427 के तहत मामले दर्च कर उसे गिरफतार किया है पांच पॉलिस स्टेशन अंतरगत दुपईया वाहन का कट लगने पर आरोपी ने वाहन चालक से 3000 रुपे का हफ़ता मांगा पैसे नहीं देने पर उसने वाहन की हेडलाइट और मीटर को तलवार से तोड डाला इतना ही नहीं तो पांच पॉलिस के पेट्रोलिंग वाहन को वहां से गुजरते समय आरोपी की जब हरकत दिखाई दी तब वह पुलिस को देख भागने लगा और इस दोरान कुछी दूरी पर खड़े रगुनंदर धकाते महश्री दैनान नगर जरीपट का निवासी ने आरोपी केलाश को पकड़ने का प्रियास किया तो आरोपी केलाश ने रगुनंदन के पैर पर ही तलवार से वार कर उसे जखमी कर दिया लेकिन आखिरकार पुलीस ने आरोपी का पीछा कर उसे तलवार सही धर दबोचा दैनान नगर जया है चीवशक ती बिचायत आइन डेकोरेशन जवा मर्शी दैनान नगर आहे तिथे तैना आचानक एक इसम अपले गड़ी हो नाला आणी फिरेदी चा गड़ी चा आडवी तैनी गड़ी उभी केली आणी तला अचानक शीवगाळ करऊन तू माला माजा गड़ीला करट मारली आणी तया चामनी माजा गड़ी जवन उपसान जहले ला है त्यामे मला 3000 रुपे भरूंदे नहीतर तो लाता सोणना नाई असा शीवगाळा करऊन तला दमकावे लागला होता आणि दरम्यान तेनी त्या इसमाने जैसे नावाये कैला शिवराज राम्टेक करवाई तेवीस वर्षे रानार गुद्धनगर आनंद गुद्ध वियार चे पठी मागे हाँ पूलिशेशन पासपवली चा रिपड़ गुणे गारा तेचे विरुद्ध शर्राय विरुद्ध चे सुद्ध गुणे दाखला है मागे मागे एक वर्षे भरापास होंतो निश्क्री होता परन्तु दातर केला तैनी पुन्नाहा सदर जबुना के लेला है तैनी तैा फिरियादिला दंकावने शर्वत केली और ताचा गाडिचा पाईदाना जबवली तैनी चे तलवार थे ल Teaती ते सुद्ध कालुं फिरैदिचा गाडिवर तैनी फिरैदिने गहाबरुद पैसे द्यावे या फो देशणे तै् Yo sacar गाडिवर ती तलवार मारली प्रुपी व्रुद्ध इसमाने जनसा नावा हे रगुणंदन विशाल धकाते वोई 17 वर्षी जननी तला अडवनाचा ब्रहितने केला इतला आरुपी ने तेंचे पाया वर जोरात लात मारलेने तेंचा पाय सुद्धा फ्रक्चिर जालेला हे तरी सुद्धा पोलिस आनी त पाटला करून तरा ये जिश्वीत दया पकड़ लेले आ हे और फिरेदी चा तक्राय लेवरों आरुपी व्रुद्ध कलम 337,327,324,25,45,427,बारतिय दंडविदान सह कलम 425,बारतिय अत्यार काईदानों सार्ट तेंचा और गुणा दाकल के लेला हे और पिचा चार पिचार गिणा तालेला हे गौरतलब रहे कि आरुपी के लाश पर इसके पहले भी कई आपराधिक मामले दर्च हैं पाचपावली थाने के उपनिरिक्षक राजेश डूंग्रे ने आरुपी के लाश पर धारा 387,326,341,294,506,427,बारत चार ओबलेक 25 के तहत मामला दर् कर उसे गिरफतार किया है इन बिसे न्यूस के लिए वीडियो जर्नलिस्ट अकिलीश फरदवाच के साथ रूपा बंडित की रिपोर्ट